हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 अप्रैल से लेकर 17 अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और अभी करेंटली मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अगर व्हाट्सएप मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए। और देखिए, जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप अगेन मैं कहूँगी व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज मुझे करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of cups reverse and retreat. और देखिए, ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो सकता है चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं, और हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए लिटरली you know किसी लेवल पे कोई लॉस भी हो रहा है। लेकिन देखिए, जो भी हो, आप एक बहुत पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहते हुए दिख रहे हैं। आप हर चीज़ को अगेन मैं कहूँगी बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ डील कर रहे हैं। जो भी चीज़ें अच्छी हैं आप उन पे फोकस कर रहे हैं और कैसे देखिए उन पे ही फोकस करके आप आगे बढ़ सकते हैं। जो चीज़ें नहीं ठीक चल रही हैं उनको भी बेटर कर सकते हैं, उसी पे ही फोकस कर रहे हैं। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी रिट्रीट का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा आप चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ा सा आप बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं। और कैंसेरियंस, टाइम टू टाइम थोड़ा सा पॉज लेना, चीज़ों से विड्रॉ करना बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है। इनफैक्ट हमें पता होना चाहिए कि कब हमें बैक स्टेप लेना है और कब हमें you know action लेना है। और इस वीक कहीं रिट्रीट का कार्ड अगेन चीज़ों से विड्रॉ करने की बात करता है। जैसे कि देखिए, माइग्रेटरी बर्ड्स होती हैं, जैसे ही मौसम बदलता है उन्हें इस चीज़ का एहसास हो जाता है कि अब अगर वो थोड़ा सा भी इसी जगह पे रहे
तो उनके लिए खतरा हो सकता है या फिर परेशानी आ सकती है, तो वो तुरंत ही you know migrate करती हैं, तुरंत ही उस जगह को छोड़ देती हैं। और इसी तरीके से कुछ चीज़ों को छोड़ते हुए, कुछ चीज़ों को let go करते हुए आप दिख रहे हैं। जो लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं उनके लिए मैसेज है कि जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है आप उनको let go करें और बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में आप अपने आप को इन्वॉल्व ना करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of pentacles and increase. तो देखिए दोनों ही बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं। कहीं एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल या फिर मनी, पैसे से रिलेटेड किसी तरीके का गेन, फ़ायदा होने की बात करता है या फिर इन्हीं चीज़ों पे फोकस भी करने की बात करता है। और कहीं देखिए एसेस टैरो में नई बिगनिंग की भी बात करते हैं, तो कुछ ऐसा ही अगेन इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये नई बिगनिंग सबके लिए डिफर कर सकती है। कुछ लोगों के लिए अगेन मैं कहूँगी घर हो सकता है, गाड़ी हो सकती है या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है। और देखिए ज़्यादा मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड एक नई बिगनिंग होती हुई दिख रही है, जो कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी भी आपकी लाइफ में लाती हुई दिख रही है। कुछ लोगों के लिए देखिए रिलेशनशिप में कमिटमेंट भी हो सकता है। और जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ यहाँ पे सबके लिए अगेन नई बिगनिंग हो सकती है जो एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी ला रही है। और देखिए नीचे इंक्रीज का कार्ड भी कहीं चीज़ों के बढ़ने की बात करता है, क्योंकि इंक्रीज के ऊपर यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो कहीं फिर से मैं कहूँगी मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें ही बढ़ती हुई दिख रही हैं। और देखिए जब भी भी हम इंक्रीज शब्द को सुनते हैं, यानी कि चीज़ों में बढ़ोतरी हो रही है, तो हम बड़े खुश होते हैं। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा पॉज करके चेक करने की ज़रूरत है कि जो चीज़ें आगे जाके हमें सुकून देंगी, हैप्पीनेस देंगी, वही बढ़ रही हैं या फिर उनको ही हम इंक्रीज़ अपनी लाइफ में कर रहे हैं, या फिर you know temptations की वजह से या फिर टेम्प्रेरी गेन, टेम्प्रेरी सुख की वजह से हम उन चीज़ों को बढ़ा रहे हैं जो आगे जाके हमें परेशान कर सकती हैं। ओवरऑल देखिए इंक्रीज का कार्ड कहीं बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है, नटशेल में चीज़ों के बढ़ने की बात करता है, एक अबंडेंट एनर्जीज की बात करता है जो कि इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन वर्गो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है a time to give rather than take. तो देखिए इस वीक आप गिविंग एनर्जीज में ज़्यादा रहें, लोगों से बहुत एक्सपेक्टेशंस ना करें, बहुत उम्मीदें ना करें, क्योंकि देखिए वैसे भी दुख के दो ही कारण हैं, एक अटैचमेंट, एक एक्सपेक्टेशन।
और देखिए जब भी भी हम अगेन लोगों से बहुत उम्मीदें रखते हैं तो हम परेशान ही होते हैं। और इस वीक तो देखिए आप लोगों के लिए गाइडेंस ही है कि थोड़ी सी अपनी एक्सपेक्टेशंस कम करें, लोगों के लिए गिविंग एनर्जीज में रहें, लेकिन देखिए इतना ज़्यादा भी ना दे दें कि सटल लेवल पे एक बहुत एक्सपेक्टेशन बिल्डअप हो और फिर आप परेशान हों। क्योंकि देखिए life is all about balance. हर चीज़ में, हर एनर्जी में एक बैलेंस साथ के साथ आप मेंटेन करते रहें, यानी कि आप कुछ भी करें आप थोड़ा सा ख्याल रखें कि आपने उसको ज़रूरत से ज़्यादा या फिर ज़रूरत से कम नहीं करना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है और देखिए आपकी राशि Cancer है, आप लोगों के लिए साइन भी Cancer है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि हो सकता है इस वीक आप चीज़ों को लेके इमोशनल हो रहे हैं और आपकी फैमिली, आपके लव्ड वंस पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। एंड देखिए Cancer के हिसाब से अगर हम देखें तो मंडे का दिन आप लोगों के लिए इस वीक सिग्निफिकेंट रह सकता है एंड लकी कलर आप लोगों के लिए होगा वाइट। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।